सुप्रभात बच्चों बरगश्टम के सभी बच्चे ध्यान देंगे सास्त्री जी की जीवनी यहां तक हम लोग पढ़ चुके हैं अब आगे देखेंगे सास्त्री जी जब प्रधान मंत्री बने तो उन्हें सरकारी आवास के साथ ही इंपाला सेवरले कार्ड भी मिली जिसक साउप्योग कब होता था राज की अतितियों के आने पढ़ होता था यानि राज की कारबार के कारजगरम के लिए होता था आने जाने के अतितियों के लिए एक बार सुनील हुआ कार ले गए सुनील उनका बेटा सास्त्री जी का लरका एक बार वो कार जो प्रस्नल यूज क के लिए ले गए सास्त्री जी को जब पता चला तो उन्होंने ड्रैवर से पूछा कि कार कुल कितने किलोमेटर चली ड्रैवर ने कहा कि 14 किलोमेटर चली है तो उन्होंने ड्रैवर को निर्देश दिया ड्रैवर को क्या देश दिया सुनिए कि लिख दो 14 किलोमेटर पैसा जमा करदें और अपने पत्नी को आदेश दिया दिये कि साथ पैसे प्रती किलो मीटर के हिसाब से वो पैसा जमा कर दें राजकी आवास में इसी ही ना जाने कितने घटनाएं हैं जो हमें बताती हैं कि सास्त्री जी भारत के सबसे इमांदार लोकड़क छक सजग वह सरल हिर्दय वाले भावक पढ़ान मंत्री थे इनके विशे में 1965 के युद में महत्तो पूर्ण भूमिका निभाने वाले एयर चीफ मार्शल अरजन सिंग जी ने कहा सास्त्री जी एक साद्री भरी जिन्द्री जीने वाले सरल आदमी थे पर वे किसी भी मसले पर ने बहुत मसले थे मांदार्त है मजबूत थे तिन और सो तक साद्री जी में समर्पूर्ण भाव से भात मता की सेवा की समर्पन भाव जांते हैं समर पर भाव यानि एकदम तन मन धन से भाःत की सेवा की इस अबधी में वे अपनी यहां प्रियव प्रधान मंतरी बने देखिए यहां बिनाम्गता जनते हैं दिर्था इदम दुरीव संकल्प थाइस्णूता यानि जहान करने की छमता निष्ठा यानि एकदम कर्म निष्ठ होकर और आजमी सिर्फ बल्वान होने से नहीं होता है ज़ागृत, आंत्रिक सकती जब Mongolis नहीं होते हैं कि कि सब्सक्राइब जन्जन के पर्धान मंत्री बने बास्तव में लाल बहादूर सास्त्री भारत और भारतियता की सास्वत पहचान है सास्वत मतलब क्या होता है सदा रहने वाला इनम सत्र सहीर पहचान है देखिए सास्त्री भारत भारतियता की सास्वत पहचान है और यहां आगे देखें यहां जीवन दर्शन आप लोगों को कि मुझे कोई डर नहीं एक निफुन व्यक्ति सरल बात को भी आप आप से इस परकार कहेगा कि आप भ्रमित हो जाएं ताकि आप सोचे कि आपकी समझ में कमी है देखिए और उसके बाद सव्दार्थ याद कर लेंगे फिर मोखिक सास्त्री जी कौन थे तो सास्त्री जी कौन आस्तव तथां माता का नाम श्रीमाति राम दोलारि था और अब फिर दोस्ता कोशज़न देखिए पिता की मिर्टु के पश्चासा आप मिर्जापूर में हुई मंत्री मंदल से त्याक पत्र क्यों दे दिया तो 1901 में मंत्री मंदल में सामिल किया गया था और 1902 में क्या हुआ कि इनके सासनकाल में इनके रीजन में तमिल द्रगाटना में 112 लोगों की मिर्टू हो गई रेल द्रगाटना से और नेतिकता के अधार पर यह क्या कि है उसी समय यह त्याक पत्र दे दिया फिर आगे देखेंगे मंत्रि मंदल से आत्याक पत्र यह जान गया है रहा इसनेए जिते गई करेंगे और फिर यह दिवाप की चलते हूने कहा इन्हां कह नहिए कह ने पड़ा कि मैं हास्ताचर जरूरने कर में रहा हूं पर यह जमिन कोई दूसरा आदमी ही लोटाएगा आगे के वीडियो में असास्ती जी किस परकार के बेक्तितु के धनी थे आप जानते हैं अपने नाम के साथ जुरा जाती बाचक सब्द हटा कर क्या संदेश दिया यहां पर सारे आपको एंसर या प्रोशन का हल मिल जाएंग